नमस्कार, सभी को Revathi Home Creations में स्वागत है। आज हम बना लेंगे Sabudana kheer. पहले हाफ कप साबूदाना को एक बार वॉश करके पानी डालकर तीन घंटे तक सोक करना चाहिए। हाफ कप वर्मसिल्ली को थोड़ा घी में लाइट ब्राउन होने तक फ्राई करके एक कप में निकाल कर रख लेना है। साबूदाना तीन घंटे सोक होने के बाद एक बर्तन में डालकर थोड़ा पानी भी डालकर उबाल देंगे। थोड़ा उबलने के बाद स्लो फ्लेम में साबूदाना को और 10 मिनट तक पका देंगे। साबूदाना हाफ कुक होने के बाद हम फ्राई करके रखा हुआ वेरमसिल्ली को डालकर और पाँच मिनट के लिए पका देंगे। फिर दो स्पून शुगर, दो स्पून बादाम पाउडर और स्वीटलेस खोवा भी डालकर मिक्स कर लेंगे। शक्कर थोड़ा कम इस्तेमाल किया तो बेहतर है, क्योंकि बादाम पाउडर में भी स्वीट है ना, इसीलिए मैं मीडियम स्वीट में बना रही हूँ। अब हाफ स्पून इलायची पाउडर डालिए। दो चम्मच घी में कैश्यू और रेसिन्स फ्राई करके खीर में डालकर और थोड़ा दूध भी डालकर अच्छी तरह मिलाकर स्टोव ऑफ कर लेंगे। Traditional Indian dessert sabudana kheer serve करने के लिए रेडी है। Thanks for watching.